संपून भारत में 1 मई 2.23 को कैसा रहेगा मौसम का हाल हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि किन राज़ों में वर्षा होगी एक मई को और किन राज़ों में रहेगा शुषक मौसम कहां पर बिजली गिरेगी और कहां पर होंगी ओलावश्टी आई जानते हैं इ इलाके हैं उन इलाकों पर काफी तगड़े बादल इससे में बने हुए हैं और गरजिना के साथ लाइटनिंग इस्टाइक तेनरे स्टों के साथ वर्षा हो रहे हैं मैं आगे आपको लाइटनिंग का मेप दिखाऊंगा और आप देख सकते हैं कि राज़स्तान गुजरात और तमाम जगों पर इससमें बादल हैं लाइटनिंग कहां हो रहे हैं चलिए ये भी देख लेते हैं इस वीडियो में तो आप देख सकते हैं कि लाइटनिंग इससा एक भी देश के कई शेरों पर हो रहे हैं वर्षा तगड़ी देश के कई राज़ों पर हो रहे हैं प्री पर में मौसम आईए जानते हैं इस वीडियो में एक मई को आप देख सकते हैं कि सेटलाइट इमेज दिखा रही कि देश के कई राज्जों में व्यापक तोर पर भारी बारिश होने की संभावने बन रही है इसे में साउधानी की आवश्रत कहां पर रहेगी इसके पर भी में पर चिटपुट हलकी से मध्यम वर्षा के साथ एक दो इसतारों पर तेज बारिश होने की संभावना बन रही है एक मई को और साथ-साथ उत्तर प्रदेश के भी तमाम जुगों पर एक मई को व्यापक तोर पर वर्षा होने की संभावना बन रही है लाइटनिंग इस टेक कोटा परताबगर बूंदी जालावार आसपस के तमाम इसों में हलकी से मध्यम वर्षा के साथ एक दो इसतानों पर तेज बारिश होने की संभावना है अब बात पूर बात की करें तो पहले में बात बिहार की करूँआ जहां पर वर्षा होने की संभावना बे दिकाई दे बात के तमाम जगों पर हलकी से मध्यम वर्षा तो इक कदू करस्तानों पर भारी वर्षा होने की संभावना है जिसमें अउनाचा प्रदेश में पूर्पलिटी बारिश की जादा रहेगी अब आत मतिभायत के राज़ों से करते हैं तो गुजरात में इस समय बारिश की प स्थारी हैं कि कुछ राजिस्तान से लगे वह को में हलकी से मध्यम वर्षा होने की संभावना बन रही है बाकी पच्छे मध्य प्रदेश में बारिश क्या जो बारिश की घटीविद्या है वह कम होने लगेगी और हलकी से जिटपूट वर्षा भॉपाल सहीत उज्जें सं सकते हैं शोपर शोपरी से लेकर गुना अशोक नगर तक मध्यम सहल की वर्षा होगी जिसमें जबलपूर में तो भारी बारिश का मोडल दिखा रहा है और तमाम जगों पर वर्षा होने की संभावना है और आकाशी बिजली से इंकार नहीं किया जा सकता धूल पठी हमाई च सकता है चति-जबल के कई इसमें पर वर्षा होने की संभावना बन रही है एक मईगों और कुछ इलाकों में ओलावश्टी तो कुछ इलाकों में धुल बर्याओं के साथ जो नुकसाने वो देखने को मिल सकता है और जो मंडी में माल रहता है वो गीला हो सकता है जिससे की आम लोग परिशान हो सकते हैं, भारी नुकसान लोगों हो सकता है, अगर फसल खेत में कड़ी है, अगर आपने कुछ फसल डाल वाइल बोई हुई है, तो कृपया इस समय जिस प्रकार से मौसम बन रहा है, उसमें आपको उसके लिए कुछ साउधानी के आउशकता रखनी महाराष्ट के मौसम के बात करूँ, तो मद्यप्रदेश के बच्ची में बागों के साथ महाराष्ट के भी कई इलाकों में, अब मौसम सुचकोने लगेगा, हलाकि दोपर बात बादल बन सकते हैं, एक कदुका इलाकों में, और हलके से मध्यम वर्षा हो सकती है, बाकी करनाटा के भी कई इलाकों में, चबर दस्त वर्षा होगी, लाइटनिंग इस्टाइक तंडर्स्टॉम के साथ, और देश धूल बड़ी हवाई चलेगी, और तिलंगाना में हवाव की रप्तार 40-50 किलो मुर्ट पर डिगनिते की रप्तार से हो सकती है, इसे में यहाँ पर किसान भाये, उनको अलर्ट किया सकता है, मौसM के पहले से आगा किया सकता है, मौसम के किलाव, जिस परकार से देश में भी प्री मौनसून की वर्षा हो रही है, तो वर्षा के साथ हमाई चलती है, और ,- बिश्टी होती है और जिससे आम अदमी को काफी ज़्यादा नुकसान हो सकता है और किसान भाई को खास का नुकसान होगा अगर उनके खुले में कुछ पढ़ा हुआ है या सुकाने को रखा है तो किरफा मौसम बदलते ही घर में रख ले क्योंकि मोसम इस समय काफी बहतर लगा अच्छा लगा तो कि पर वीडियो को लाइक करें और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले तन्यवाद